Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोग के साथ पुआ की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बॉल में दो कप मैदा, एक कप सूजी और चीनी आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। मैं एक बॉल डाली हूँ। उसके बाद इसमें हल्का हल्का पानी डालकर इसका घोल बन घोल मीडियम कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। घोल जब इस तरह से हो जाए तो उसमें dry fruits कट करके डाल दें। Dry fruits मिक्स करने के बाद इसे आधा घंटा के लिए रेस्ट पर छोड़ दें। आधा घंटा बाद ये बैटर पुआ बनने के लिए अच्छी तरीके से रेडी हो जाएगा। उसके बाद आधा घंटा बाद चेक करें। अगर आपको थोड़ा सा ये मोटा लगे तो इसमें हल्का सा पानी मिक्स करके इसे मीडियम कंसिस्टेंसी पे ला सकते हो। उसके बाद एक पैन में refine या फिर घी आपको जो पसंद हो वो डालें और इसमें फ्राई करें। तेल गर्म हुआ है या नहीं उसे चेक करने के लिए पहले थोड़ा सा घोल को डालकर चेक करें। उसके बाद इसमें घोल को डालकर अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाएँ। पुआ को जब तक पकाना, जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। आगे पीछे करके इसे अच्छे से पका लेना है। जब हमारा पुआ बनकर तैयार हो जाएगा तो आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा खाने में यमी लगता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। आप लोग को कुकिंग बिल्कुल भी नहीं आता है तो मेरे इस चैनल के साथ ज़रूर जुड़ें, क्योंकि मैं आप लोग को एक एक स्टेप करके बताऊंगी कि कैसे क्या बनता है। आप लोग को कुकिंग में इंटरेस्ट है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much guys.